Hey guys, hello everyone. तो NDA के इस सेशन में जहां पे केमिस्ट्री बायो की हम शुरुआत कर रहे हैं, आप सभी का welcome है। जल्दी से आप लोग सेशन को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। उसके बाद हम लोग करने जा रहे हैं बहुत ही क्वेश्चन क्वेश्चंस, बेहतरीन क्वेश्चंस केमिस्ट्री के और बायोलॉजी के। बिल्कुल जी, तो मज़ेदार सेशन को हम लोग करते हैं स्टार्ट। ठीक है, आप सभी का welcome हमारे प्लेटफॉर्म defence adda247 पे। Success is achieved and maintained by those who are try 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 and keep, यानी कि try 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 till you succeed. तो सक्सेस उन्हीं को मिलती है जो शुरू, जो ट्राई करना नहीं छोड़ते। ठीक है, साइंस बाय निहारिका राठौर मैम में आप सभी का welcome है। ठीक है, साइंस बाय निहारिका राठौर मैम में आप सभी का welcome है। और हम लोग करने जा रहे हैं बेहतरीन बायो और केमिस्ट्री के क्वेश्चंस। तो हम लोग करने जा रहे हैं बेहतरीन बायो और केमिस्ट्री के क्वेश्चन। आज की क्लास की एक खास बात है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, आज की क्लास है आपकी दो घंटे की। तो आज आप पाँच से सात मेरे साथ है, क्योंकि NDA में आप बहुत कम टाइम बाकी है, तो हम जितना हो सके बेहतरीन चीज़ें कर सकते हैं। नीरज शाहू, जय हिंद मेरे बच्चा। चलो तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। ठीक है, तो बच्चा हंड्रेड क्वेश्चन का ये आपकी साइंस की क्लास वन है। जी हाँ, हंड्रेड क्वेश्चन की ये आपकी साइंस की क्लास वन है। बिल्कुल जी, आज मैं आपको हंड्रेड क्वेश्चंस लेके आई हूँ। जी हाँ, हंड्रेड क्वेश्चन बायो के, केमिस्ट्री के। शुरुआत करते हैं केमिस्ट्री के साथ। पहला क्वेश्चन कहता है atoms can neither be created nor be destroy. जी हाँ, ना ही परमाणु को बना सकते हैं, ना ही इनको तोड़ सकते हैं। ये जो थ्योरी है, ये थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी, है ना? यह थ्योरी किसने दी थी, बस आपको ये बताना है। एवोगैड्रो ने दी थी, डाल्टन ने दी थी, रदरफोर्ड ने, या फिर नील्स बोहर ने। दो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? <coughs> सर्दी गर्मी चलती रहेगी। बताओ बच्चा राइट आंसर क्या आ जाएगा? Atoms can neither be created nor be destroy, यह प्रिंसिपल किसने दिया था? जी हाँ, atoms can neither be created nor be destroyed, this principle is given by Dalton. और इसी को हम बोलते हैं डाल्टन एटॉमिक थ्योरी। इसी को हम क्या बोलते हैं? डाल्टन का एटॉमिक सिद्धांत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है बायो का, डायबिटीज इंसिपाइडस, डायबिटीज इंसिपाइडस जिसको हम डीआई भी बोलते हैं, is caused by the deficiency of arginine vasopressin. मेरे बच्चा डायबिटीज इंसिपाइडस जो है ये वैसोप्रिन यानी कि एंटी डायरेटिक हार्मोन के कारण होती है। यह हार्मोन कौन सी ग्लैंड सीक्रेट करती है? थायराइड, पिट्यूटरी ग्लैंड, पेनक्रियास या लीवर? बताइए जी।
डायबिटीज इंसिपाइडस जो है जी, यह बीमारी है, यह आपके एंटी डायूरेटिक हार्मोन के कारण होती है, ठीक है बच्चा। यह बीमारी आपका कौन सी ग्लैंड बनाती है, यानी कि कौन सी ग्लैंड इस हार्मोन को बनाती है और इस हार्मोन की डेफिशिएंसी से आपको डायबिटीज़ इंसिपाइडस हो जाता है। तो बताइए बच्चा, कौन सी ग्लैंड रेस्पॉन्सिबल है इस बीमारी को होने के लिए? गुड इवनिंग मेरे बच्चा, गुड इवनिंग कुंदन जी। भाई कहाँ हैं आप लोग, कहाँ हैं आप लोग, एक बात बताइए। हम लगातार कोशिश में लगे हुए हैं पढ़ाने के लिए, लेकिन आप हैं कि पढ़ ही नहीं रहे हैं। बच्चा इस तरीके से तो काम नहीं चलेगा ना। चलो एक बार आप लोग सेशन को शेयर कर दो, एक बार मैं भी सेशन को शेयर कर देती हूँ, ठीक है जी हाँ, एक बार आप भी सेशन को शेयर कर दो, एक बार मैं भी सेशन को शेयर कर देती हूँ। क्या पता हमारे भूले बिसरे बच्चे वापस आ जाएं। जी हाँ, क्या पता हमारे भूले बिसरे बचरे बच्चे जो है वो आ जाए, है ना। चलो जी, आइए जल्दी से सब लोग ज्वाइन कीजिए, आइए सभी लोग जल्दी से ज्वाइन कीजिए, और मैं भी एक बार शेयर कर देती हूँ। यहाँ पे कुछ बच्चे तो आ ही जाएंगे, है ना। जी हाँ, कुछ बच्चे तो आ ही जाएंगे और बाकी बच्चों को भी शेयर कर देते हैं, बुला लेते हैं। जी हाँ, जितने भी आपके ग्रुप हैं, आपके दोस्त हैं जो कर रहे हैं स्पेशली एनडीए की तैयारी है, उनको बिल्कुल बोल दो भाई आ जाओ जल्दी से एनडीए की तैयारी के लिए। जी हाँ, उनको बोल दो आ जाओ जल्दी से एनडीए की तैयारी के लिए, क्योंकि मैम लेके आई है आप लोगों के लिए बायो और केमिस्ट्री के बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशंस। चलो जी, तो मैंने जहाँ तक हो सकता था मैंने अपनी तरफ से शेयर कर दिया है, ठीक है। कुछ आप लोग कर दीजिए, और इसी के साथ इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर जाएगा pituitary gland. <coughs> Sorry, pituitary gland, ठीक है। Pituitary gland anti diuretic hormone को पैदा करती है। ये एंटी डाययूरेटिक हार्मोन जो होता है आपकी बॉडी में वाटर बैलेंसिंग भी करता है। यह हार्मोन आपके शरीर में वाटर बैलेंसिंग भी करता है। Next question, which among the following is the first country to issue research licence for human embryonic, embryonic cloning to create the stem cell? वह पहला देश जिसने स्टेम सेल से मानव भ्रूण क्लोनिंग के लिए अनुसा-, अनुसंधान लाइसेंस जारी किया था। जी हाँ बच्चा, क्योंकि ये इलीगल होता है, इससे बहुत लोग गलत काम भी करते हैं, ठीक है। तो ऐसा कौन सा देश था जिसने ब्लड से स्टेम सेल, कहाँ स्टेम सेल क्या बनाते हैं, ब्लड बनाते हैं। तो बच्चा ब्लड के स्टेम सेल से एम्ब्रियो बनाना, ठीक है, ये एक इलीगल काम था। इसको लीगली किस देश ने सबसे पहले लीगल किया था, उसके लिए कौन, किस देश ने सबसे पहले लाइसेंस इशू किया था? यूनाइटेड स्टेट ने, ऑस्ट्रेलिया ने, जर्मनी ने या ब्रिटेन ने? बताइए। शिवानी पांडे भी आ चुकी है, कुंदन भी आ चुके हैं, नीरू भी आ चुकी है। चलो जी बताओ राइट आंसर क्या जाएगा, कौन सा है वह देश जिसने एम्ब्रियोनिक क्लोनिंग के लिए सबसे पहले लाइसेंस इशू किया था, वह है आपका ब्रिटेन। वह क्या है बच्चा? वह है आपका ब्रिटेन। तो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following scientist is known for developing technique of DNA fingerprinting and DNA profiling? बच्चा कौन से साइंटिस्ट है जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, डीएनए प्रोफाइलिंग के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। और इन दोनों टेक्निक का इस्तेमाल आजकल हम लोग पूरे वर्ल्ड में फोरेंसिक साइंस के रूप में करते हैं, डिटेक्टिव पॉलिसी में। जी हाँ, पुलिस जो चीज़ों को खोजती है उसमें करते हैं। बताओ जी कौन से ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने फिंगरप्रिंटिंग और डीएनए जैसी टेक्निक को पूरे वर्ल्ड में लेके आए और पूरे वर्ल्ड में पुलिस हो या फिर कोई भी डिफेंस सर्विस हो इसका इस्तेमाल करती है डिटेक्टिव पर्पस के रूप में। कौन है वो साइंटिस्ट, बस आपको ये बताना है। एलिस जेफरी। राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा एलिस जेफरी। अगला क्वेश्चन, फूल्स गोल्ड किसको कहते हैं? इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर दे सकते हो। फूल्स गोल्ड किसको कहते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो जल्दी से क्या जाएगा? Copper sulphate, iron sulphide, brass या सिल्वर ब्रोमाइड। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा, जल्दी से बोलिए, बोलो बोलो जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा। फूल्स गोल्ड किसको कहते हैं? फूल्स गोल्ड कहते हैं आयरन सल्फाइड को। फॉर्मूला होता है एफ ई एस टू, ठीक है, F E S two iron sulphide को कहते हैं, ठीक है। चलो जी अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आता है बच्चा, चावल का जो खाने वाला हिस्सा होता है उस हिस्से को हम क्या कहते हैं? फल कहते हैं, कॉटिलिडोन्स बीज पत्र कहते हैं, एंडोस्पर्म कहते हैं या एम्ब्रियो कहते हैं। जो हम चावल खाते हैं वह अपने आप में एक पौधे का कौन सा हिस्सा है? बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत जी राइट आंसर क्या जाएगा? जो हम चावल खाते हैं वह अपने आप में एक पौधे का कौन सा हिस्सा है, बताइए बच्चा। जो आप चावल खाते हैं वह अपने आप में एक एंडोस्पर्म है, यानी कि बीज का अंदर वाला हिस्सा है। Many times we read in newspaper that detergent are used in making adulterated milk. Why detergent are used in milk adulteration? कई बार हम अखबार में पढ़ते हैं कि मिलावटी दूध बनाने के लिए हम डिटर्जेंट का यूज़ करते हैं, ठीक है। डिटर्जेंट का यूज़ मिलावटी दूध बनाने में क्यों किया जाता है? बिकॉज वह फैट को to dissolve fat in water, ठीक है, to, to neutralize the acidity of solution, to replace the milk solid या to preserve it during transportation. तो बच्चा मिलावटी दूध में इसका यूज़ हम क्यों करते हैं?
आपको पता है जितने भी साबुन हैं, जितने भी आपके सर्फ एक्सेल वगैरह, ये सब क्या है, ये सब फैटी एसिड से बने हैं। किससे बने हैं बच्चा? फैटी एसिड से मिलके बने होते हैं, ठीक है। तो मेरे बच्चा वॉशिंग पाउडर की ऐसी क्या खासियत है कि इससे हम नकली दूध बना देते हैं? बच्चे ये क्या करते हैं, ये फैट को पानी में घोल देते हैं, to dissolve fat in water. जी हाँ, ये क्या करते हैं, फैट को पानी में घोल देते हैं। अगला point, addition of salt to pure water increase the boiling point of water. आपने प्योर पानी में नमक डाला तो नम-, पानी का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगा and freezing point of water will decrease. When methyl alcohol is added to water, boiling point of water will decrease. जब आपने पानी में मिथाइल अल्कोहल को डाला तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वह क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। आपको बताना है इन दोनों कथन में से क्या कथन सही है। जी हाँ, आपको बताना है इन दोनों कथन में से क्या सही है, सिर्फ एक, दोनों या कोई भी नहीं। बताइए जी, इन दोनों कथन में से क्या कथन सही है, आपको मुझे ये बताना है। बोलो जल्दी से। बेटा एक बात मैंने आपको बहुत सिंसियरली बता रही हूँ, ये जो आज मैं आपके लिए हंड्रेड क्वेश्चंस लेके आई हूँ, अगर मुझे आज आपका रिजल्ट नहीं मिला कि नहीं आप पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, आप नहीं बढ़ पा रहे, मैं आपकी अगली क्लास इस हंड्रेड क्वेश्चन सीरीज़ की नहीं लूँगी। मैं पागल नहीं हूँ कि यहाँ पे मैं आ रही हूँ, अपना टाइम दे रही हूँ, मैं आपको बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी कंटेंट जो कि डिट्टो आपका एनडीए एग्जाम क्रैक कराएगा केमिस्ट्री बायो के लिए, वो क्वेश्चंस दे रही हूँ। बच्चा केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में बीस से पच्चीस क्वेश्चन, मान लो केमिस्ट्री के बीस क्वेश्चन, मान लो बायो के पंद्रह क्वेश्चन, तो पच्चीस और पंद्रह कितने हो गए बताओ जल्दी से। पंद्रह और पच्चीस कितने हो गए जल्दी से बताओ। लगभग चालीस क्वेश्चन के अराउंड मैं आपको कवर करा रही हूँ, फिर भी नहीं पढ़ना है, बहुत गलत बात है my dear. यह दोनों ही कथन अपने आप में सही पाए गए हैं। अगला बच्चा, लाइट का मापन करने की कोई एक इकाई नहीं है, इनमें से कोई एक इकाई लाइट का मापन करने के लिए नहीं है। मतलब लाइट क्या, सॉरी लेंथ, यानी कि डिस्टेंस या फिर लंबाई का मापन करने के लिए कोई एक इकाई नहीं है। वह क्या है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है, वह लाइट ईयर है, वह पारसेक है या फिर वह स्लग है। तो इसमें से कोई एक जो है वह वजन नापने वाली है। क्या है बच्चा, वजन नापने वाली। बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। स्लग, एक स्लग में साढ़े चौदह किलो पाए जाते हैं। एक slug is equal to fourteen point five seven K G. एक slug is equal to fourteen point five seven K G. ठीक है, next question, one kilogram force produce how much acceleration in a body of mass one K G. एक किलोग्राम फोर्स, एक किलोग्राम One kilogram force produce how much acceleration in a body of mass one K G. Oh my god, ये क्वेश्चन आ गया है। चलो जी बताओ, बॉडी का मास कितना है? वन के जी है, ठीक है। बॉडी का मास कितना है? वन के जी है। अब बताओ जी कितना एसिलरेशन पैदा होगा, बताओ जल्दी से कितना एसिलरेशन पैदा होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। नमस्ते मेरे बच्चा। तो यहाँ पे एक के जी मास पे वही एसिलरेशन पैदा होगा जिसको आप कैलकुलेट करते हैं, that is 9.8 metre पर सेकेंड। अगला, which is true about the focal length of a spherical mirror. ये एक दो क्वेश्चन फिजिक्स के ऐड हो गया, कोई बात नहीं बच्चा। यहाँ पे पूछा गया है स्फेरिकल यानी कि गोलाकार दर्पण की जो फोकल दूरी होती है उसके बारे में क्या चीज़ सही है। तो बच्चा आपको क्या बताना है, फोकल लेंथ के बारे में, ठीक है। फोकल लेंथ जो होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर के समान पाई जाती है। Focal length is equal to the half of its radius. Focal length जो होती है वह ट्वाइस होती है, क्या होती है जल्दी से बताइए बच्चा, क्योंकि फोकल लेंथ का और आपके रेडियस का रिलेशन तो पाया जाता है, ठीक है। फोकल लेंथ का और रेडियस का रिलेशन पाया जाता है। अब वह रिलेशन या तो हाफ में होगा या ट्वाइस में होगा, इक्वल तो नहीं पाया जाएगा। बताइए राइट आंसर क्या जाएगा। तो मेरे बच्चा यहाँ पे जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा half. Focal length is equal to the half of its radius, तो F is equal to one by R, F is equal to one by R इस तरीके से जाएगा, ठीक है। और वन की जगह क्या हो जाएगा बच्चा, टू आर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। नहीं मैडम ये भी गलत पाया जाएगा, तो जल्दी से बताओ रिलेशन क्या जाएगा, फोकल लेंथ और आर के बीच में रिलेशन क्या पाया जाएगा। चलो बताई दो, अगर हम जानबूझ के गलत कर रहे हैं, जी हाँ अगर हम जानबूझ के गलत कर रहे हैं तो आप बताओ जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा, बोलो बोलो जल्दी से। मैम रिलेशन क्या जाएगा, R is equal to two F. ओहो हो, अगर रिलेशन ये जाएगा R is equal to two F, तो मैंने रिलेशन आपको बता दिया है, ठीक है ठीक है। अगर रिलेशन जाएगा तो F is equal to क्या हो जाएगा, आर बाई टू हो जाएगा। ओहो हो मैडम आप जानबूझ के हमें कंफ्यूज करती है, बिल्कुल करती हूँ। What do we call the ratio of change, ये क्वेश्चन बच्चा फिजिक्स का, इसको साइड करो वरना फिर सर क्या कराएंगे। अगला question, what do we called the compounds of carbon having double और triple bond between the carbon atom. कल हमने करा था सिंगल बॉन्ड, कल हमने क्या करा था सिंगल बॉन्ड, आज आ चुका है डबल बॉन्ड। कार्बन के वो एटम्स जिनके अंदर आपका डबल बॉन्ड पाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं बच्चा। अगर हम बात करेंगे सैचुरेटेड कार्बन की तो इनमें क्या पाया जाता है, सिंगल बॉन्ड पाया जाता है। हमारे सैचुरेटेड कार्बन के अंदर क्या पाया जाएगा? सिंगल बॉन्ड पाया जाएगा। और अगर हम बात करेंगे डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड तो वो पाया जाता है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के अंदर या फिर अनसैचुरेटेड कार्बन के कंपाउंड्स के अंदर। ठीक है, तो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चा, कौन से एलिमेंट को X E six S one noble gas configuration से रिप्रेजेंट करेंगे? इंडियम, रूबिडियम, प्लेटिनम या सीजियम। ठीक है, चलो जी बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। हिंट ले लो, हिंट क्या जाएगी? इसका एटॉमिक नंबर पाया जाएगा 55। इसका एटॉमिक नंबर कितना पाया जाएगा? 55 पाया जाएगा। ओ माय गॉड, इतनी बड़ी हिंट दे दी आपने। अब बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। और जीनॉन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो मेरे बच्चा जीनॉन का एटॉमिक नंबर होता है 54। लो, जीनॉन का एटॉमिक नंबर होता है 54 और इस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर है 55। तो अब आप बताओ बच्चा राइट राइट आंसर क्या आ जाएगा? सीजियम, प्लेटिनम, रूबिडियम या इंडियम। तो right answer will be go caesium. बच्चा सीजियम को आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, आयोनिक कंपाउंड के लिए क्या पॉइंट सही है? बच्चा आयोनिक कंपाउंड कैसे बनते हैं? आयोनिक कंपाउंड बनते हैं गेनिंग या डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। जी हाँ, गेनिंग या डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन से, गेनिंग या फिर डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं आयोनिक कंपाउंड। और जो हमारा आयोनिक बॉन्ड होता है इसको बोलते हैं strongest bond in chemistry, strongest bond in chemistry. Chemistry में पाया गया एक स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड। ठीक है, चलो जी बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। जितने भी आयोनिक बॉन्ड होते हैं इनके बारे में कोई एक कथन सही है तो वह क्या सही है ये आपको मुझे बताना है। They are soluble in non polar solvent. Oh my god बच्चा ये इनसोल्यूबल होते हैं। यह कैसे होते हैं? इनसोल्यूबल होते हैं। दे आर गैसेस नहीं, दे आर सॉलिड, ये सॉलिड होते हैं, लेकिन इनका melting and boiling point high पाया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा। चलो जी कोई बात नहीं, यहाँ गलत करोगे तभी तो एग्जाम में सही करोगे। अगला क्वेश्चन क्या है, chemical use to dissolve soap to make transparent soap. आए हाय हाय, पियर्स साबुन से कौन कौन नहाता है? पियर्स, मैडम तो पियर्स बॉडी वॉश से नहाती है। जी हाँ, मैं पियर्स बॉडी वॉश से नहाती हूँ, है ना, लेकिन पियर्स साबुन से कौन कौन नहाता है? तो जितने भी हमारे ट्रांसपेरेंट साबुन है, है ना, हम अपने साबुन के अंदर साबुन को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए क्या मिलाते हैं? इथेनोइक एसिड, इथेनॉल, बेंजीन या प्रोपाइलिन। दो जी राइट आंसर क्या जाएगा? साबुन को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए क्या मिलाया जाता है, यही आपको बताना है। देखते हैं जी कौन देगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, बोलो जल्दी से।
बच्चे कह रहे हैं इथेनोइक एसिड, राइट आंसर जाएगा इथेनॉल। क्या जाएगा बच्चा? इथेनॉल जाएगा। बेंजीन एरोमा के लिए यूज करते हैं। Next question, petroleum can be categorised under which of following? Petrol को क्या कहोगे? एलिमेंट, हाइड्रोकार्बन, पॉलीमर या साल्ट? बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा? पेट्रोल को क्या कहोगे? देखो बच्चा, पेट्रोल जो है वास्तव में एक हाइड्रोकार्बन है। जी हाँ, पेट्रोल जो है वास्तव में क्या है? यह हाइड्रोकार्बन का कॉम्प्लेक्स मिक्सचर है। पेट्रोल की प्यूरिटी ऑक्टेन नंबर में निकाली जाती है। पेट्रोल की प्यूरिटी ऑक्टेन नंबर में निकाली जाती है, ठीक है। Viral nucleocapsid is a combination of, capsid बच्चा एक प्रोटीन है, न्यूक्लियो मतलब न्यूक्लियस, तो हमारे न्यूक्लियस के अंदर एक प्रोटीन है, ठीक है। तो वायरल आजकल यह बहुत वायरल हो चुका है। तो ये जो न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन है ये किस चीज का कॉम्बिनेशन है? जीनोम और कैप्सिड का, कैप्सिड और स्पाइक का, एनवेलप और कैप्सिड का, या कैस्पो कैस कैप्सोमर और जीनोम का? बताइए जी किसका कॉम्बिनेशन है, जल्दी से बताइए बच्चा। मेरे बच्चा बेसिकली जब मैंने बोल दिया न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस के अंदर क्या है? जीनोम पाया जाएगा, जिसके अंदर डीएनए और आरएनए पाया जाएगा, जिसके अंदर आपका डीएनए और आरएनए पाया जाएगा, तो राइट आंसर जाएगा option number A. How many sub groups is the plant kingdom classified? Plant kingdom के कितने सब ग्रुप है बताइए? ग्रुप तो दो है, ग्रुप हमारे कितने हैं? दो। पहला है हमारा क्रिप्टोगैम्स, दूसरा है फेनिरोगैम्स।
तो ये तो हो गया क्रिप्टोग्राम्स और फेनिरोग्राम्स। अब इसका भी डिवीजन करें तो कितने पाए जाते हैं? फाइव पाए जाएंगे। कैसे? ब्रायोफाइट, थैलोफाइट, टेरिडोफाइट, एंजियोस्पर्म्स और जिम्नोस्पर्म्स। तो कितने हो जाएंगे? फाइव सब ग्रुप्स हो जाएंगे। Next question, which of the following is the smallest gymnosperm? Gymnosperms होते हैं जिनके पास नेक्ड सीड पाई जाती है। जिम्नोस्पर्म्स बच्चा होते हैं जिनके पास नेक्ड सीड पाई जाती है, ठीक है। चलो जी बताइए, इनमें से सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म जिसकी हाइट, जिस पौधे की हाइट लगभग, इनमें से कौन सा वह पौधा है जिसकी हाइट 25 सेंटीमीटर होती है? साइकस, पाइनस, जेमिया या आपका नेटम। तो बच्चा यहाँ पे जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा जैमिया। जैमिया आपका वह पौधा है जिसकी हाइट सबसे छोटी है अकॉर्डिंग टू जिम्नोस्पर्म्स कैटेगरी, ठीक है। यह आपका सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म है, ठीक है मेरे बच्चा, यह आपका सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म है। Bifocal lens are required to correct. जी हाँ, बायफोकल लेंस कैसे होते हैं? अगर हम देखें तो इस तरीके से हमारे चश्मे होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? बायफोकल लेंस। यहाँ पे पाया जाता है कॉनकेव लेंस और यहाँ पे पाया जाता है कॉन्वेक्स लेंस। तो बच्चा क्वेश्चन कहता है कि बायफोकल लेंस को हम क्या यूज करने के लिए ठीक करते हैं, है ना? बताइए जी बच्चा, इसको यूज करते हैं एस्टिग्मेटिज्म के लिए, कोमा के लिए, मायोपिया के लिए। बच्चा एस्टिग्मेटिज्म के लिए हम लोग सिलेंड्रिकल लेंस यूज करते हैं। एस्टिग्मेटिज्म के लिए हम लोग सिलेंड्रिकल लेंस यूज करते हैं। अब बताओ जी यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा? मायोपिया के लिए हम लोग कॉनकेव लेंस यूज करते हैं, ठीक है। और बच्चा प्रेसबायोपिया यूज करते हैं बायफोकल लेंस के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है? By which of the following do arteries form a network between veins? बच्चा आर्टरीज वेन्स के साथ जो ब्लड कलेक्शन बनाती है, आर्टरीज वेन्स के साथ जो ब्लड कनेक्शन का नेटवर्क बनाती है, वो नेटवर्क क्या है? कैपिलरीज का, कैपिलरीज का एक्शन होता है, वेन्स का होता है, आर्टरीज का होता है, या उसको हम वाल कहते हैं। तो आपको बताना है आर्टरीज और वेन के बीच जो ब्लड का एक्शन बनता है और जिससे हम ब्लड कनेक्शन बोल के एक नेटवर्क बनाते हैं, वो नेटवर्क एग्जैक्टली क्या है, ये आपको मुझे बताना है। बताइए बच्चा।
मेरे बच्चा उसे हम कैपिलरीज कहते हैं। क्या कहते हैं? कैपिलरीज कहते हैं। चलो जी अगला question, which of the following is not a part of small intestine? इनमें से कोई एक स्मॉल इंटेस्टाइन का हिस्सा नहीं है। वह ड्यूडेनम है, जेजुनम है, कोलोन है या इलियम है। छोटी आंत का कोई एक हिस्सा नहीं है क्योंकि वह लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। किसका पार्ट है मेरे बच्चा? लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। बताइए राइट आंसर क्या जाएगा? मैम ऐप पर इंग्लिश का बैच चलता है? हाँ बच्चा बिल्कुल चलता है। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा? वह वैश कह रहे हैं नहीं पैरा, ओ माय गॉड नहीं हो पा रहा बच्चा। देखो ड्यूडेनम छोटी आंत का पार्ट है, जेजुनम इलियम, कोलोन जो है वह लार्ज इंटेस्टाइन का हिस्सा है। Which of the following is the example of nonsense mutation? इनमें से आपका नॉनसेंस म्यूटेशन का एग्जाम्पल कौन सा है? चलो जी बताओ, इसमें से कोई एक ऐसा है जो नॉन नॉनसेंस म्यूटेशन का एग्जाम्पल है। बताओ जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा, बोलो बोलो जल्दी से। Cystic fibrosis, sickle cell anaemia, आप लोगों का ऑप्टिस सिंड्रोम या नन ऑफ दिस। तो बच्चा ये दो ऑप्शन काट दो। इन दो बीमारी में से कोई एक बीमारी ऐसी है जो हमारी बॉडी में क्या होती है बच्चा, अननेसेसरी म्यूटेशंस के द्वारा पैदा हो जाती है। यह फीमेल को ज़्यादा होती है, ठीक है, यह फीमेल को होती है, इसको बोलते हैं सिस्टिक फिब्रोसिस। जी हाँ, महिलाओं को ये सिस्टिक फिब्रोसिस ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। अगला question, the biofertilizer present in the roots of legumes. बच्चा वह बायोफर्टिलाइजर जो लेग्यूमिनियस प्लांट्स के अंदर पाया जाता है वह बायोफर्टिलाइजर एग्जैक्टली क्या है, यानी कि जो नेचर के द्वारा बन गया है, है ना। ये है एनाबेना, राइजोबियम, एजोस्पाइरम या ऑल ऑफ द अबव। बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। एग्जैक्टली ये बायोफर्टिलाइजर अपने आप में एक बैक्टीरिया है। ये बायोफर्टिलाइजर अपने आप में क्या है मेरे बच्चा, एक बैक्टीरिया है।
यह है आपका बैक्टीरिया राइजोबियम। कितना भी टाइम दे लो लेकिन तुम लोग नहीं ढूंढ पाते। Green manure plants belong to which of the following. बच्चा ग्रीन मैन्योर जो बनाते हैं ऐसे पौधों को हम क्या बोलते हैं? कंपोजिट कहते हैं, ठीक है, उनको सोलेंस कहते हैं, प्रोएस कहते हैं या लेग्यूमिनस कहते हैं। तो ऐसे पौधे जो आप लोगों के क्या बनाते हैं, जो आपके ग्रीन मैन्योर बनाते हैं, इन पौधों को हम क्या कहते हैं? इन पौधों में बेसिकली क्या होता है? नाइट्रोजन साइकिल होता है। इन पौधों में बेसिकली क्या होता है मेरे बच्चा? नाइट्रोजन साइकिल पाया जाता है। चलो जी बताओ, इन पौधों में बेसिकली नाइट्रोजन साइकिल होता है, क्या जाएगा राइट आंसर जल्दी से बताइए। तो माय डियर यहाँ पे जाएगा लेग्यूमिनस। जी हाँ बच्चा, जो आपके लेग्यूमिनस होते हैं ये आपके वह प्लांट्स जो कि ग्रीन मैन्योर बनाने में बहुत हेल्पफुल होते हैं, क्योंकि इनके अंदर प्रॉपर मात्रा में न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the method of silencing specific mRNA due to the binding of complementary dsRNA is called. बच्चा डीएसआरएनए के बंधन के कारण आपके मैसेंजर आरएनए में क्या हो जाती है? शांति पाई जाती है, यानी कि आपका मैसेंजर आरएनए क्या हो जाता है बच्चा, कुछ टाइम के लिए रिलैक्स हो जाता है, ठीक है। तो बच्चा यह किसके कारण होता है, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, आपको मुझे ये बताना है, बताइए। वह प्रोसेस जिसमें डीएसआर, डीएसआरएनए के कारण आपका मैसेंजर आरएनए क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा, इस प्रोसेस को आरएनएआई के नाम से जानते हैं। इस प्रोसेस को आरएनएआई के नाम से जानते हैं। साइंस एंड टेक का क्वेश्चन है बच्चा, साइंस एंड टेक के तीन क्वेश्चन आपके एनडीए के एग्जाम में आएंगे, लिख के ले लो, जो नहीं पढ़ोगे तो अपना आपका घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। What is the function of a polymerase chain reaction? एक पॉलीमरेज चेन रिएक्शन का फंक्शन क्या होता है? जी हाँ, एक पॉलीमरेज चेन रिएक्शन का फंक्शन क्या होता है? कैटेलाइज की ज्वाइनिंग करना, ठीक है, कैटेलाइज को ज्वाइन करके आपका क्या करना, मॉलिक्यूल बनाना, एम्पलीफाई करना डीएनए को, दोनों या नन ऑफ अबव। ओहो हो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, बताइए जी राइट आंसर क्या आ जाएगा। पॉलीमराइज जो चेन रिएक्शन होता है उसका मेन फंक्शन क्या पाया जाता है? बोलो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा।
बोलो बच्चा। डीएनए के पीसेस को एम्पलीफाई करना, उसका एम्पलीफिकेशन करना। द ड्यूरेशन ऑफ 19 से 21 डेज, ये बच्चा 19 से 21 दिन की जो अवधि होती है, इस अवधि को हम एग्जैक्टली क्या कहते हैं? Period of menstrual cycle soon after menstrual during the fertilization mostly likely occur. मासिक धर्म के, मासिक धर्म के तुरंत बाद, जी हाँ, मासिक धर्म के तुरंत बाद की चक्र की अवधि जिसके दौरान निषेचन होने से आपका सबसे अधिक संभावना होती है, वह होता है इंक्यूबेशन ऑफ हैंड सैक। बच्चा मेरी बात सुन लो, सीधी सी बात है, 19 से 21 दिन मेंस्ट्रुअल के लिए यूज करते हैं, मेंस्ट्रुअल के लिए ही 19 से 21 दिन यूज करते हैं बच्चा। यह आपका पीरियड्स खत्म होने के बाद वाला वह दिन होता है जब एक महिला गर्भ धारण कर सकती है, यानी कि ओव्यूलेशन फेज। क्या बोलेंगे? ओव्यूलेशन फेज बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चा? ओव्यूलेशन फेज बोलेंगे। इस कंडीशन पे प्रोगेस्टेरोन हार्मोन एक्टिव हो जाता है। प्रोगेस्टेरोन हार्मोन इस टाइम पे क्या हो जाता है? एक्टिव हो जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। इनमें से कोई एक क्या है? रॉन्ग है। इनमें से कोई एक रॉन्ग है, अब आपको बताना है वह रॉन्ग क्या है। जी हाँ, इनमें से कोई एक रॉन्ग है, अब आपको बताना है कि वह रॉन्ग क्या है। मेंबर्स ऑफ क्लोरोफाइके commonly known as green algae, members of Phaeophyceae जिसको हम रेड एल्गे कहते हैं, मेंबर्स ऑफ रोडोफाइके जिसको हम रेड एल्गे कहते हैं, मेंबर्स ऑफ फियोफाइके जिसको हम ब्राउन एल्गे कहते हैं। बताइए बच्चा, बोलो बोलो जल्दी से। कोई नहीं बोलता, कोई भी नहीं बोलता बच्चा। माय डियर, अगर इसमें से कोई एक गलत है तो वो क्या है? वो है कि वह मेंबर्स जो आपके फियो, जो आपके फियोसाइकोफे होते हैं, इन्हें हम ब्राउन एल्गे कहते हैं। ये पॉइंट एकदम गलत है, बाकी सारे पॉइंट्स क्या है? सही। तो जो रोडोफाइके होता है इन्हें रेड एल्गे कहते हैं। ठीक है, जी हाँ बिल्कुल बच्चा, रोडोफाइके को रेड एल्गे कहते हैं, फियोफाइके को भी हम रेड एल्गे ही कहते हैं। ठीक है, और क्लोरोफाइके को हम ग्रीन एल्गे कहते हैं। ठीक है, ओके माई बच्चा, चलें आगे, चलें आगे, चलो जी आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Riboflavin is present in the fish is also known as. Riboflavin का साइंटिफिक नेम बताना है और यह विटामिन मछली के अंदर पाया जाता है। राइबोफ्लेविन का साइंटिफिक नेम बताना है और यह विटामिन मछली के अंदर पाया जाता है। बताइए जी राइट आंसर क्या जाएगा? बोलिए राइट आंसर क्या जाएगा? राइबोफ्लेविन इसे बोलते हैं विटामिन बी टू। अगर हम बात करेंगे, जी हाँ, अगर हम बात करें विटामिन बी ट्वेल्व की, इसको बोलते हैं cyanocobalamin, cyanocobalamin. Vitamin C ascorbic acid, ठीक है, विटामिन के इसको हम क्या बोलते हैं? Phylloquinone, phylloquinone. Next question, which of following is a form of sexual reproduction. इनमें से कोई एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वेराइटी है, वह फिजन है, वह बडिंग है, ठीक है, वह फ्रेगमेंटेशन है, या फिर वह हेमीफोर्डिज्म है। बताओ जी क्या है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की एक पहचान है? ये एक ऐसे ऑर्गेनिज्म है जिसमें सिंगल बॉडी के अंदर, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसमें सिंगल बॉडी के अंदर आपका मेल पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दोनों पाए जाते हैं, और इस रिप्रोडक्शन को बोलते हैं हम हेमीफोर्डिटिज्म। क्या बोलते हैं? हेमीफोर्डिटिज्म बोलते हैं, ठीक है। चलो जी अगला क्वेश्चन। और अगर हम बात करेंगे फ्यूजन, बडिंग, फ्रेगमेंटेशन की, तो ये सारे एसेक्सुअल के एग्जाम्पल हैं। किसके हैं मेरे बच्चा? एसेक्सुअल के एग्जाम्पल हैं। चलो जी अगला question, which of the following mammals lay egg. बच्चा इसमें से कोई एक क्या है? ओवीपेरस है। क्या है? जो अंडे देते हैं इनको ओवीपेरस कहते हैं। तो इनमें से कौन है जो ओवीपेरस है? बैट है, वेल है, वेजल है, या फिर प्लेटिपस है? बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा? बोलिए बोलिए जल्दी से, क्या है बच्चा? ये जानवर हमें जो ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलता है, यह जानवर हमको ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है। यह जानवर ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है। जल्दी से बताइए मैम, क्लास का टाइम बोल दीजिए। मेरे बच्चा मेरी क्लास का टाइम है पाँच बजे रेगुलर, डेली पाँच बजे मेरी क्लास का, का टाइम होता है। लेकिन जैसे कि अभी एनडीए का एग्ज़ाम आ गया है तो अभी पाँच से सात मेरी आज भी क्लास है और परसों भी है। कल फिजिक्स की क्लास रहेगी पाँच से सात और आज मेरी जो क्लास है वो है पाँच से सात। इसी तरीके से मेरी परसों भी रहेगी पाँच से सात की क्लास, ठीक है मेरे बच्चा। चलो भीम, तो बच्चा यहाँ पर आंसर आएगा बच्चा प्लेटिपस। ये आपके डक की तरह दिखती है। जी हाँ, इसको डक बिल्ड प्लेटिपस यानी कि एक प्रकार की बतख है। यह एक प्रकार की बतख है। चलो इसका डायग्राम देखते हैं प्लेटिपस कैसी होती है, है ना। आओ डायग्राम दिखाओ सबको। चलो जी, अब कोई चीज अगर डिफरेंट आई है तो डायग्राम देखना तो बनता है, है ना। बिल्कुल मैडम, अब तो आप हमें डायग्राम दिखा ही दीजिए। आओ जी डायग्राम दिखाते हैं किस चीज का, प्लेटिपस का। प्लेटिपस पिक्स। चलो जी, तो बच्चा ये है आपकी बतख टाइप की प्लेटिपस, ठीक है, और ये ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलती है। तो कोई बच्चा मुझे ये नहीं कहेगा कि मैम आपने हमको प्लेटिपस नहीं दिखाई। देखो बत्तख की तरह ना इसकी चोंच, जी हाँ, तो ये है आपकी प्लेटिपस। ये क्या है मेरे बच्चा, दिस इज प्लेटिपस, जो कि ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलती है। इसकी चोंच बत्तख की तरह होती है। ये आपका ओविपेरस है। क्या है? ओविपेरस है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चा, क्वेश्चन क्या जाएगा। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, फंगी की, कवकों के अध्ययन को क्या कहते हैं? माइकोलॉजी, जियोबायोलॉजी, क्रोनोबायोलॉजी या जेरेंटोलॉजी? बोलो जी बच्चा, फंगस की स्टडी को हम क्या कहते हैं, आपको मुझे ये बताना है। जल्दी बोलिए, फंगस की स्टडी को क्या कहते हैं, आपको मुझे बताना है। बोलो जल्दी से, राइट आंसर क्या आ जाएगा, जल्दी जल्दी बोलो। माइकोलॉजी और शिवानी का बिल्कुल सही answer. What is called the process of fusion of male and female gametes? Male और फीमेल गैमेट्स के फ्यूजन को क्या कहते हैं? फर्टिलाइजेशन, पॉलिनेशन, रिप्रोडक्शन या सीड फॉर्मेशन। ओहो हो, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। तो देखते कौन बच्चा देगा राइट आंसर। भीमू राइट आंसर दो। निषेचन, फर्टिलाइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? फर्टिलाइजेशन कहते हैं। जब आपका मेल और फीमेल गैमेट मिलता है तो इसे फर्टिलाइजेशन कहते हैं। इस बच्चा फर्टिलाइजेशन के बाद, और पता फर्टिलाइजेशन जो प्रोसेस है ये आपका रिप्रोडक्शन के अंदर पाया जाएगा, यानी कि रिप्रोडक्शन में क्या होता है, न्यू बेबी बनता है, और न्यू बेबी बनने से पहले जो मिलान होता है, इस मिलान को कहते हैं फर्टिलाइजेशन। क्या कहते हैं? फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अगला देखते हैं बच्चा, इनमें से कोई एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है। अंतःस्रावी ग्रंथि कोई एक नहीं है। जितनी भी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है यह आपके शरीर में हार्मोन्स का स्राव करती है, यानी कि हार्मोन्स का सीक्रेशन करती है अंतःस्रावी ग्रंथियां। बताइए बच्चा, बोलिए जी राइट आंसर क्या जाएगा?
पिट्यूटरी ग्लैंड एंडोक्राइन है, thyroid endocrine, adrenal endocrine. Spleen जो है ये आपकी कोई ग्लैंड नहीं है, स्प्लीन आपकी बॉडी का एक ऑर्गन है जिसको हम बोलते हैं क्या? Graveyard of RBC, graveyard of RBC. Adrenal gland इसको बोलते हैं इमरजेंसी ग्लैंड, एड्रेनल ग्लैंड इसको बोलते हैं इमरजेंसी ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड इसको बोलते हैं largest endocrine gland, largest endocrine gland. Pituitary gland इसको बोलते हैं मास्टर ग्लैंड, इसको क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, disease causing micro organisms are called. बच्चा जो बीमारी पैदा करते हैं इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को क्या बोलते हैं? एंटीबायोटिक्स बोलते हैं, कैरियर्स बोलते हैं, पैथोजन या एंटीजन। तो बच्चा एंटीजन जो होता है, ठीक है, एंटीजन क्या होता है? ये हमारे ब्लड ग्रुप के लिए रिस्पॉन्सिबल है। एंटीजन जो होता है ये हमारे ब्लड ग्रुप के लिए रिस्पॉन्सिबल है और ये क्या करता है? स्टिमुलेशन ऑफ, स्टिमुलेशन ऑफ एंटीबॉडी, यह है एंटीबॉडी की स्टिमुलेशन भी करता है, यह है एंटीबॉडी की स्टिमुलेशन भी करता है, ठीक है। कैरियर्स को हम क्या बोलते हैं? वेक्टर्स बोलते हैं। एंटीबायोटिक्स क्या होती है? जो हम दवाई यानी कि जो हम मेडिसिन्स यूज करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? एंटीबायोटिक्स बोलते हैं। और जो बीमारी पैदा करते हैं इसको हम क्या बोलते हैं? पैथोजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे बच्चा? पैथोजन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। What is the mass of one mole of a substance in gram called? बच्चा एक मोल, एक मोल का जो मास है वह ग्राम में क्या कहलाया जाता है? Nuclear mass, atomic mass, molar mass या मॉलिक्यूलर मास। बहुत ही प्यारा सा ये क्वेश्चन है, बताओ जी क्या है बच्चा? Mass of one mole of a substance in gram, इसको हम क्या बोलते हैं? जल्दी से बताइए बच्चा, राइट आंसर क्या जाएगा? यह एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, यह एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, यह एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, यह एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है और यह है आपका मॉलिक्यूलर मास। यह क्या है मेरे बच्चा? बहुत बच्चों का राइट आंसर आया कि मैम इसको हम बोलते हैं molecular mass. Heating of rubber with sulphur is known as. जी हाँ बच्चा, रबड़ को हीट करते हैं टू मेक इट हार्ड, रबड़ को हीट करते हैं टू मेक इट हार्ड, और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? गैल्वनाइजेशन, सल्फोनेशन, बेसरमेशन या फिर वेल्कनाइजेशन। देखते हैं कौन बच्चा देगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, बताइए बच्चा।
बोलो बोलो बोलो, राइट आंसर क्या जाएगा? वल्कनाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वल्कनाइजेशन बोलते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, एसिड के बारे में क्या चीज सही है? They change, they change colour of red litmus to blue. यह लाल लिटमस को बदलते हैं नीले में, या यह नीले को बदलते हैं लाल में। They have pH value less than seven. इन तीन में से कोई दो ही सही है, इन तीन में से कोई दो सही है, सोच समझ के देना राइट आंसर। इन तीन में से कोई दो ही सही पाए जाएंगे। चलो जी, दो राइट आंसर क्या जाएगा? हो गया या बताया जाए? मेरे बच्चा ये वाला पॉइंट फॉल्स है, ये वाला पॉइंट ट्रू है, ये वाला पॉइंट भी ट्रू है, तो सेकंड और थर्ड सही है, फर्स्ट आपका गलत है। अगला question, which of the following insect had its scientific name Blattaria? कौन सा ऐसा इंसेक्ट है जिसका साइंटिफिक नेम ब्लैटेरिया होता है? वह है आपका बीटल, मॉस्किटो, कॉकरोच या बटरफ्लाई। ओ my God, बनके तुसी बटरफ्लाई है। बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा? बोलो। बनके तुसी बटरफ्लाई कित्थे नू चले आ। लेकिन बटरफ्लाई आंसर नहीं है, बटरफ्लाई आंसर नहीं है, बता ही दूं पहले। बटरफ्लाई इज नॉट डांस, मतलब तो बटरफ्लाई देख के गाना गा रही थी, है ना। बोलो राइट आंसर क्या जाएगा? कॉकरोच। जिसको देख के लड़कियां क्या कहती है, आई मम्मी कॉकरोच, ऐसी बोलती है ना। हाँ, बहुत, मैं नहीं डरती कॉकरोच से, लेकिन बहुत लड़कियां आई कॉकरोच दूर करो दूर करो, ये उनके रिएक्शंस होते हैं जो सडन होते हैं, ठीक है। तो कॉकरोच जो है वो आपका क्या है?
ब्लैटेरियाई। कॉकरोच के अगर ब्लड की बात करें, कॉकरोच के अगर ब्लड की बात करें तो वो क्या होता है? हेमोलिम्फ में पाया जाता है, हेमोलिम्फ यानी कि कॉकरोच का जो ब्लड होता है वह आपके वाइट कलर का होता है। किसका होता है? वाइट कलर का होता है। मेरी सिस्टर खतरनाक मैम, हाँ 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 बिल्कुल। चलो जी आगे देखते हैं। हार्ड स्टील के अंदर कार्बन की परसेंटेज कितनी होती है मेरे बच्चा? हार्ड स्टील के अंदर कार्बन की परसेंटेज, नमस्ते ले ली मेरे बच्चा, मेरा नमस्ते, मेरी सिस्टर खतरनाक, नमस्ते ले ली, सिस्टर भी खतरनाक। चलो जी, हार्ड स्टील के अंदर आपका कार्बन की परसेंटेज कितनी पाई जाती है बताइए जल्दी से। सबसे कम भी नहीं लेकिन ज़्यादा भी नहीं, ठीक है। तो बच्चा यहाँ पे पाई जाएगी वह पॉइंट फाइव से point one, one point five percent carbon. In an acid base reaction which product is produce along with the salt. एक एसिड बेस रिएक्शन में कौन सा चीज बनती है आपके नमक के साथ, बताइए बच्चा। एसिड बेस रिएक्शन में कौन सी चीज बनती है नमक के साथ? बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए बच्चा, राइट आंसर क्या जाएगा, जल्दी से बताइए। एसिड बेस का जो रिएक्शन होता है इसे बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। एसिड बेस का जो रिएक्शन होता है मेरे बच्चा, इसको हम बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। इसमें हमेशा आपका क्या बनता है, नमक के साथ पानी बनता है। क्या बनता है इसमें? हमेशा नमक के साथ पानी बनेगा। तो राइट आंसर क्या जाएगा? गैस जाएगा। राइट आंसर क्या जाएगा मेरे बच्चा? गैस जाएगा। ठीक है, अगला question, which of following is most reactive chemical series में? Please stop calling me a cute zebra, instead call mine a smart guy. अरे मैडम क्या बोल गई? मैडम बोल गई मेटल्स की reactivity series. Please stop calling me a zebra, instead call mine a smart guy, है ना, ये सीरीज है। तो सबसे ज्यादा रिएक्टिव मेटल कौन सा पाया जाएगा? नंबर वन पे आएगा potassium, number one potassium, number two sodium और नंबर थ्री कैल्शियम। ठीक है, ओह माय गॉड। चलो जी अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। If lime water is kept in air it turns milky due to the presence of. अगर आपने लाइम वाटर को हवा में रखा तो वह दूधिया हो जाएगा। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है कार्बन डाइऑक्साइड, इसका रीज़न है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या sulphur dioxide. Life is energy with power. Hello ma'am, एक बात बताओ, मैं तुमसे नाराज हूँ, मैं चालीस पैंतालीस क्वेश्चन करा चुकी हूँ, तुम इतनी लेट क्यों आए हैं?
मैं पिछले एक घंटे से पढ़ा रही हूँ और तुम लेट आते हो। बच्चा ऐसे मत क्या करो, आ जाए करो ना डेली डेली, ठीक है। लाइफ इज एनर्जी। हेलो मेरे बच्चा, बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? शिवानी आप बार बार आंसर गलत क्यों कर रहे हो? कार्बन डाइऑक्साइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ना बच्चा। लाइम वाटर से क्या निकलेगी? कार्बन डाइऑक्साइड ही तो निकलेगा। Aluminium salt commonly use to stop bleeding is, बच्चा एल्युमिनियम का वह साल्ट जो हम खून यानी कि ब्लीडिंग को रोकने के लिए यूज करते हैं, वह एग्जैक्टली क्या है? वह एल्युमिनियम नाइट्रेट है, एल्युमिनियम सल्फेट है, एल्युमिनियम क्लोराइड है या पोटाश एलम है? बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। एल्युमिनियम के कौन से साल्ट को हम ब्लीडिंग स्टॉप करने के लिए यानी कि खून के बहाव को रोकने के लिए करते हैं? बोलो जी। लाइफ इज एनर्जी, डेली आ जाए करो, है ना, डेली फाइव पी एम पे आ जाए करो भाई मैम की क्लास में। जब आप आओगे, जब आप पढ़ोगे, तभी तो मुझे देखो एक टीचर की असली पावर क्या होती है उसके स्टूडेंट। अगर आप लोग यहाँ हो तभी मैं यहाँ पे हूँ, है ना। तो मेरी पावर अगर मेरे से दूर रहेगी तो मैं कैसे परफॉर्म कर पाऊंगी। तो आप लोग मेरी क्या है, स्ट्रेंथ है, आप लोग मेरी पावर है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। बिल्कुल जी, इसका नाम है ma'am aluminium sulphate. Right answer क्या जाएगा? Right answer will be the aluminium sulphate. अगला question, glycol is use to manufacture which of the following. बच्चा ग्लाइकोल का यूज क्या बनाने के लिए करते हैं? बोलो, नाइलॉन, आर्टिफिशियल सिल्क, टेरिलीन या रबड़। बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। शिवांजलि पांडे मेरे बच्चा राइट आंसर जाएगा टेरिलीन, ठीक है। अगला question, Which substance is produced when alcohol is added with petrol and used as a fuel? Alcohol को पेट्रोल में जब ऐड करते हैं और फ्यूल की तरह यूज करते हैं तो क्या प्रोड्यूस बनता है? इसको हम बोलते हैं आपका ग्लाइकोल, नहीं एक सेकेंड, गैसोलीन। गैसोलीन। जब अल्कोहल और पेट्रोल को हम मिक्स करते हैं तो हमारा गैसोलीन बनता है। क्या बनता है? गैसोलीन बनता है। और गैसोलीन किस चीज़ का एमिशन करता है, यानी कि गैसोलीन जो होता है वह किस चीज़ का एमिशन करेगा? गैसोलीन जब जलेगा तो किस चीज़ का एमिशन करेगा? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन मैम ने पूछ लिया। देखती हूँ कौन बच्चा देगा राइट आंसर, जल्दी से बताओ।
कितने नू चले यार, राइट आंसर क्या जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या जाएगा? CO2। The temperature which has the same reading on both Fahrenheit and Celsius scale is, कौन से टेम्परेचर पे फ़ारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस, जी हाँ डिग्री फ़ारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस बराबर होते हैं? 40 डिग्री, माइनस चालीस, चौंतीस या फिर मतलब माइनस चौंतीस या एक सौ चालीस। बोलो जी, बोलो बोलो बोलो, राइट आंसर क्या जाएगा? हाँ, माइनस चालीस degree Celsius. Which of the following arrange order of decreasing conductivity? Decreasing में क्या होता है? डिक्रीजिंग में होता है बड़ा छोटा छोटा, तो सबसे छोटा सबसे आगे होगा, सबसे बड़ा सबसे पीछे होगा। बताओ जी, डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ कंडक्टिविटी क्या पाया जाएगा, बताइए। बोलो बोलो जल्दी जल्दी बोलो। हमें पता है मैम जो हाईएस्ट होता है वो होता है सिल्वर, और लोएस्ट क्या पाया जाएगा? स्टील। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नजर हटी और हलवा पूड़ी बटी, वो वाला काम हो जाता है। नजर हटी दुर्घटना घटी है। Dalton name associate with which of the following term? Dalton का जो नाम है किसके लिए है? डाल्टन को हम क्यों जानते हैं? न्यूट्रॉन के लिए, प्रोटॉन के लिए, एटम के लिए, इलेक्ट्रॉन के लिए। ओह माय गॉड, अभी तो मैंने बताया था इन्होंने क्या दिया था कि atoms can neither be created nor be destroyed. इन्होंने आपका परमाणु का सिद्धांत दिया था। तो राइट आंसर क्या जाएगा? एटम जाएगा। राइट आंसर क्या जाएगा? एटम जाएगा। ठीक है, सही तो था मैम, चार नहीं दिखाई दिया। ओके ओके ठीक है, एटम जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ओ माय गॉड, ये एक फॉर्मूला लिखा है, यह फॉर्मूला कौन से एसिड का है? जी हाँ, यहाँ एक फॉर्मूला लिखा है, यह फॉर्मूला कौन से एसिड का है? इसको जोड़ दो, इसको जोड़ो तो सी सी कितने हो जाएंगे? दो हो जाएंगे, ठीक है। ओ कितने हो जाएंगे? चार हो जाएंगे। एच कितने हो जाएंगे? टू। हमेशा ऑक्सीजन को लास्ट में लेके चलते हैं, हमेशा C C two H two O four, जी हाँ, C two H two O four, इस फॉर्मूले को मैंने जोड़ दिया। यह फॉर्मूला ऑक्सैलिक एसिड का है, एसिटिक एसिड का है, कार्बोनिक एसिड का है या सिट्रिक एसिड का है। दो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा, किस चीज़ का है ये फॉर्मूला, जल्दी बताओ। संगम सिंह जी, ऑक्सैलिक एसिड का इसको बोलते हैं रस्ट रिमूवल एसिड, इसको बोलते हैं रस्ट रिमूवल एसिड, ठीक है। और यह जो एसिड होता है यह क्या करता है, इट ऑल्सो कॉज स्टोन, यह पथरी भी बनाता है, यह पथरी भी बनाता है, ठीक है। यह पालक में, अमरूद में, टमाटर में, केले में पाया जाता है। What is the internal restoring force acting per unit area of the cross section of a deformed body is called? Oh my God, एक डेफिनेशन पूछी है, ठीक है बच्चा। रिस्टोरिंग फोर्स जो आपकी एक क्रॉस सेक्शन एरिया पे क्या कर रही है, एक्ट करती है, और एक डिफॉर्म्ड बॉडी पे, उसको हम क्या कहते हैं? उसको स्ट्रेस कहते हैं, उसको स्ट्रेन कहते हैं, प्रेशर या सरफेस टेंशन। बोलो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? फोर्स लग रही है पर यूनिट एरिया, फोर्स लग रही है पर यूनिट एरिया, इसको हम क्या कहते हैं? तो प्रेशर तो नहीं कहेंगे, सरफेस टेंशन भी नहीं कहेंगे, या तो स्ट्रेस है या फिर स्ट्रेन है, ठीक है बच्चा। स्ट्रेन जो है वो डायमेंशन लेस है, स्ट्रेन तो डायमेंशन लेस है, डायमेंशन लेस तो ये भी नहीं जाएगा, तो राइट आंसर क्या जाएगा? स्ट्रेस जाएगा, ठीक है। क्या जाएगा? स्ट्रेस जाएगा, ठीक है जी हाँ। जब एक एरिया के तहत हमारे ऊपर बल लगता है तो वो स्ट्रेस का काम करेगा, ठीक है। Next question, Which of the following correct about the first ionization enthalpy of alkaline earth metal? Alkaline earth metal जो है वह आपका ग्रुप टू है। अल्कलाइन अर्थ मेटल क्या है? ग्रुप टू। तो ग्रुप टू के बारे में क्या कहता है? It is higher than group one, it is lower than group one, it is not in a fix pattern या नन ऑफ द अबव। तो आपको बताना है या तो ये हायर है या ये लोअर है, क्योंकि बाकी तो कुछ जाएगा ही नहीं। चलो जी, तो बच्चा बताना है कि यह हायर होती है या लो होती है, ये आपको मुझे बताना है, क्योंकि बाकी दो तो ऑप्शन में जाएंगे नहीं। आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है? जब हम न्यूक्लियस के पास वाले इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, न्यूक्लियस से दूर करने के लिए जो एनर्जी लगाते हैं, उस एनर्जी को हम क्या बोलते हैं? आयोनाइजेशन एनर्जी। बताइए मेरे बच्चा राइट आंसर क्या आ जाएगा, जल्दी से बताइए।
मैं आप लोगों के लिए सौ क्वेश्चन की सीरीज लेके आई हूँ, मैं पूरे ह-, आपके सौ क्वेश्चन पढ़ा के जाऊंगी, बट देखना यह है कि कौन बच्चा पढ़ने आ रहा है। राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा इसकी ग्रुप वन के कंपैरिजन में हाई आयोनाइजेशन एंथैल्पी पाई जाती है। What is the general outer electron configuration of group thirteen element? Group thirteen element के जो आउटर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनकी जनरल कॉन्फ़िगरेशन कितनी पाई जाती है? हो हो हो, वो N S P, N S, N S two, N P two, N S two, N S two, N P one, N S two, N P three. बताओ जी, ग्रुप थर्टीन जो है उन एलिमेंट्स की आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी पाई जाती है? पी ब्लॉक का पहला ग्रुप है, पी ब्लॉक का पहला ग्रुप है मेरे बच्चा, पी ब्लॉक का पहला ही तो ग्रुप होता है, तो पहला ही ग्रुप अगर पी ब्लॉक का है तो कितनी पाई जाएगी मैम? एन एस टू तो होएगी लेकिन एन पी वन हो जाएगी, एन पी वन हो जाएगी। ठीक है शिवानी, कहाँ जा रहे हो? जाती हूँ मैं, जल्दी है क्या, क्वेश्चन है बाकी करके जाना। चलो जी, क्वेश्चन से डरने लगी हूँ, अब मैं चलने लगी हूँ, है वही वाला काम होने वाला है। Which of the following element is not an alkaline earth metal? कोई एक आपका ग्रुप टू नहीं है। बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। बताइए बच्चा, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, कोई एक है जो आपके ग्रुप टू का एलिमेंट नहीं है। बताइए बच्चा, कोई एक ग्रुप टू का एलिमेंट नहीं है, जल्दी बताइए। बेटा मांगे, beryllium is not the part, beryllium is not the part of group two. ठीक है, next question, which of these compound is known as a wood spirit? इनमें से वुड स्पिरिट किसको बोलते हैं? इथेनॉल को, मिथेनॉल को, प्रोपेनॉल को, या none of the above? Oh my god, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। दो जी राइट आंसर क्या जाएगा? फॉर्मूला सामने लिख दिया है। अब बताओ, लकड़ी के डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से निकालते हैं, इसको हम ऑब्टेन करते हैं बाय डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन।
लकड़ी के डिस्ट्रक्टिव, लड़की नहीं लकड़ी, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ वुड से इसको निकालते हैं। ये है आपका मेथेनॉल, राइट आंसर। फॉर्मूला क्या जाएगा? C H three O H. अगला question, which of following is correct about the effective nuclear charge experienced by the orbital? ठीक है बच्चा, कक्ष, which of the following is correct, nuclear charge के बारे में क्या चीज सही है? ठीक है, nuclear charge increase with the increase of azimuthal number, nuclear charge increase with the magnetic, magnetic quantum number, increase with azimuthal quantum number, ठीक है, या डिक्रीज हो जाता है। तो आपको बताना है बच्चा यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा। ठीक है, न्यूक्लियर चार्ज जो एक ऑर्बिट के पास पाया जाता है वह क्या करता है, उसका रिलेशन एजीमुथल क्वांटम नंबर से होता है। पहली बात तो उसका उसका रिलेशन किससे होता है, उसका रिलेशन होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर, जिसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये तो काट ही दो, अब या तो वो बढ़ेगा या वह घटेगा, दो एक ही काम करेगा, या तो वह बढ़ेगा या वह घटेगा। बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। Good evening ma'am, ma'am Kannada में बोलो बेटा, मुझे कन्नड़ भाषा नहीं आती। ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर जाएगा it decrease with the increasing of azimuthal quantum number, as the azimuthal quantum number will increase the effective charge near orbital will also, मतलब बच्चा अगर एजीमुथल क्वांटम नंबर आपका क्या हो जाएगा, डिक्रीज होएगा। ठीक है, it decrease with the increase of azimuthal quantum number, as azimuthal quantum number will increase, the effective charge experienced by an orbital will decrease. Next question, what will be the number of neutrons in an atom having atomic number 35 and mass number 80? आपके पास एक एलिमेंट है, एटॉमिक नंबर 35 है, मास नंबर 80 है, and you have to find out the number of neutrons. और आपको पता है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैसे निकालते हैं, मास नंबर माइनस प्रोटॉन। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा, मास नंबर माइनस प्रोटॉन निकल जाएगा। देखती हूँ कौन देगा राइट आंसर। सीधा सीधा फॉर्मूला लिख दिया है, उसके बाद भी अगर तुम लोग गलत करोगे तो बच्चा इसमें आपका घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। बच्चा मास नंबर है 80, एटॉमिक नंबर यानी कि प्रोटॉन 35, राइट आंसर क्या हो जाएगा 45। Next question, which of the following elements is identified by the seventh group and 14th period of the modern periodic table? बच्चा ग्रुप कौन सा है, सातवां है, और पीरियड कौन सा है, चौथा है। कौन है जो सातवें ग्रुप और चौथे पीरियड के अंदर पाया जाएगा, बताइए बच्चा। कॉपर, आयरन, मैंगनीज या क्रोमियम? बोलिए, कॉपर, आयरन, मैंगनीज या क्रोमियम? बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा।
सोच समझ के आराम से राइट आंसर ले लो, ठीक है। अगर आप पूछोगे कुछ हिंट तो हिंट ले लो, इसका एटॉमिक नंबर कितना है, 25 है। हिंट ले लो, इसका एटॉमिक नंबर कितना है, 25 है। बताइए, ढूंढ लिया? बताओ, मैंगनीज, ठीक है। Next question, which of, uh, following is correct about the potassium carbonate. बच्चा पोटेशियम कार्बोनेट के बारे में क्या चीज़ सही है? Chemical formula K C O three, it is a salt जो वाइट कलर का होता है, ठीक है। It is used in the production of soap. तो बच्चा इसके बारे में क्या चीज़ सही है ये आपको मुझे बताना है। केमिकल फॉर्मूला होता है इसका के टू सी ओ थ्री, तो केमिकल फॉर्मूला तो क्या दे दिया, गलत दे दिया, ये तो पॉइंट हो गया गलत, ठीक है। अब बाकी बचे में से क्या सही है आपको ढूंढ के निकालना है। गलती से टाइपिस्ट ने यहाँ पे मिस्टेक कर दिया, यहाँ पे टू आना था, टाइपिस्ट ने टू नहीं लिखा, क्योंकि ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू हो गया कि टाइपिस्ट ने मिस्टेक मार दी, तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, ऑल ऑफ द अबव जाएगा। बच्चा टाइपिस्ट ने गलती से मिस्टेक कर दिया है, अब पिट्टी पिट्टी करनी पड़ेगी टाइपिस्ट की, है ना। चलो जी अगला question, which of the following is the correct about the properties of solution. बच्चा सॉल्यूशन के बारे में क्या चीज़ सही है? Particles of solution can be seen by naked eyes. Solution के पार्टिकल्स, पार्टिकल को खुली आंख से देख सकते हैं। पार्टिकल्स ऑफ सॉल्यूशन जो होते हैं वो स्कैटर कर देते हैं, ठीक है। Solution of particles do not settle down when left undisturbed. जब सॉल्यूशन को छोड़ देते हैं तो उसके पार्टिकल्स नीचे सेटल डाउन नहीं होते। कोई एक जो है वह करेक्ट है, आपको मुझे बताना है। बताइए जी राइट आंसर क्या जाएगा, बोलिए बोलिए राइट आंसर क्या जाएगा। अगर सॉल्यूशन के पार्टिकल की बात करें तो एक नैनोमीटर डायमीटर से भी छोटे होते हैं, एक नैनोमीटर डायमीटर से भी क्या होते हैं, स्मॉल पाए जाते हैं, ठीक है। शांत रहने पर भी यह सेटल डाउन नहीं होते, यानी कि अनडिस्टर्ब रहने पर भी यह सेटल डाउन नहीं होते। आगे।
Which orbital will have lower energy if two orbitals have the same value? अगर दो ऑर्बिटल्स की वैल्यू सेम है तो लोअर एनर्जी किसकी पाई जाएगी? Orbital with the lower value n, with the lower value 1, n minus one या नन ऑफ द अबव। बोलो जी, अगर दो ऑर्बिटल की आपकी लोअर एनर्जी क्या है बच्चा, सेम है, ठीक है, if two orbitals have same value, दो ऑर्बिटल्स की वैल्यू सेम है एन प्लस वन, ठीक है, तो इसमें किसकी एनर्जी लो पाई जाएगी आपको मुझे बताना है। ऑर्बिटल एनर्जी किसके रेस्पेक्ट में ली, ली जाती है मेरे बच्चों? ऑर्बिटल एनर्जी जो होती है वह है आपके एन के, यानी कि शेल के रेस्पेक्ट में ली जाएगी। तो राइट आंसर क्या जाएगा? एन जाएगा। राइट आंसर क्या जाएगा? एन जाएगा। ठीक है, अगला question, which of the following gas is used to prevent the chips from getting oxidized? Oh my god, बच्चा एंटी बैक्टीरियल गैस भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एंटी बैक्टीरियल गैस। क्या है ये एंटी बैक्टीरियल गैस? बोलिए क्या है ये एंटी बैक्टीरियल गैस, बोलिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखती हूँ कौन देगा right answer. Let's energy, Amit, Sangam, villain भी आ चुके हैं, एक विलन। बोलो बोलो राइट आंसर क्या जाएगा? नाइट्रोजन। जी हाँ, फूड पैकिंग में we always use nitrogen gas because it is a cool gas. It slow down the rate of reaction. अगला question, which of the following factor will affect the rate of a chemical reaction? कौन कौन सा फैक्टर एक केमिकल रिएक्शन के रेट को इफेक्ट कर सकते हैं? बताइए राइट आंसर क्या जाएगा। इतना प्यारा ये क्वेश्चन जो है मैंने बनाया, लेकिन लग नहीं रहा कि आप इस प्यारे क्वेश्चन को आंसर दे पाएंगे, है ना? बोलो बच्चा।
आप बोल रहे हैं, मैं बोल दूं बच्चा, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, टेम्परेचर, कैटलिस्ट, ये सारे फैक्टर आपकी केमिकल रिएक्शन के रेट को क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं। केमिकल रिएक्शंस क्या होते हैं? Which can't reverse back, in which a new product is from formed from the reactant. Choose the correct statement about the covalent character of a ionic bond. एक आयोनिक बॉन्ड का जो कोवेलेंट कैरेक्टर होता है इसके बारे में क्या चीज सही है आपको ढूंढनी है। Directly proportional to the charge of cation, inversely proportional या both A and B. Oh my god ma'am, देखो सीधी सी बात है, आपको बताना है कि क्या जाएगा। कोवेलेंट कैरेक्टर जो होता है वो चार्ज ऑफ कैटायन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और साइज ऑफ कैटायन के इनवर्सली होता है, या दोनों सही है। बताइए जी राइट आंसर क्या जाएगा, बोलिए जी राइट आंसर क्या जाएगा। सोचिए, समझिए और बताइए राइट आंसर क्या जाएगा। जिंदगी बर्बाद हो गई क्योंकि बच्चा पढ़ता ही नहीं है, सेशन में आता ही नहीं है, क्या करें। अगर हम कोवलेंट कैरेक्टर की बात करते हैं तो ये कैटायन के चार्ज के साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और कैटायन के साइज के साथ इन्वर्सली होता है। अगला question, S I unit of molar conductivity. जी हाँ, मोलर कंडक्टिविटी की एस आई यूनिट आपको बतानी है। बोलो जी, option number A B C D में से क्या सही है, बोलिए।
पिछले एक घंटे तेरह मिनट अड़तालीस सेकंड से हम लगातार पढ़ाए जा रहे हैं, लेकिन कदर ही नहीं है। Option number D is the right answer. आओ अगला, What do we call the molar conductivity when the concentration approach zero? बच्चा अगर हमारे एक सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन जीरो हो गई तो वहाँ जो मोलर कंडक्टिविटी है उसे हम क्या कहेंगे? Reacting molar conductivity, zero level molar conductivity, limiting molar conductivity या आइडियल मोलर कंडक्टिविटी। चलो जी बताइए बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? इस टाइप की कंडक्टिविटी को हम क्या कहेंगे जिसमें हमारे सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन ज़ीरो हो जाती है? बच्चे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, लेकिन राइट आंसर जाएगा limiting molar conductivity, that is option number C. Which of following represent isocyanic acid? इसमें से आइसोसाइनिक एसिड कौन रिप्रेजेंट करेगा? चलो जी बताइए बच्चा, आइसोसाइनिक एसिड का फॉर्मूला बताइए। जी हाँ, आइसोसाइनिक एसिड की डिस्कवरी 1830 में हुई थी। आइसोसाइनिक एसिड की डिस्कवरी जो हुई थी वो 1830 में हुई थी। दो साइंटिस्ट ने मिलके करी थी। जी हाँ बच्चा, दो साइंटिस्ट ने, लेबिग और होलर ने मिलके। जी हाँ बच्चा, लेबिग और होलर ने मिलके करी थी। और आइसोसाइनिक एसिड के अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो ये होता है एच एन सी ओ। क्या होता है? एच एन सी ओ होता है। अगला question, which of the following chemical is produced when ethene react with the cold aqueous solution of Baeyer reagent? बच्चा क्या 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 रिएक्शन प्रोड्यूस, क्या प्रोडक्ट प्रोड्यूस होएगा अगर इथीन का रिएक्शन हम लोग cold aqueous solution of Baeyer reagent से करते हैं? ओ my god, methanol, glycol, methanal या इथाइलिन? बताइए बच्चा। बेसिकली जो इथीन है वो एल्कीन के अंदर पाया जाएगा। बेसिकली इथीन जो है वो एल्कीन के अंदर पाया जाएगा। तो जब भी एल्कीन्स का रिएक्शन होता है ठंडे एक बेयर रिएजेंट के एक्वस सॉल्यूशन के साथ, तो क्या बनता है बताइए बच्चा। बेयर रिएजेंट को क्या बोलते हैं? पोटेशियम परमैंगनेट। क्या बोलते हैं? K M N O three, potassium permanganate बोलते हैं। तो बेयर रिएजेंट होता है पोटेशियम परमैंगनेट, और यहाँ पे ये हमेशा ग्लाइकोल बनाएगा। क्या बनाएगा मेरे बच्चा? ग्लाइकोल। पिंकी जी आप बॉय हो या गर्ल हो? पिंकी जी बता दो मेरे बच्चा, प्रीटी पिंकी पहले बता दो। ये बहुत बड़ा सवाल है, यह है बहुत बड़ा सवाल है कि आप लड़की हो या लड़का। ये सवाल एनडीए के अंदर भी आएगा 16 अप्रैल को, है ना, उससे अगले एनडीए में भी आएगा। तो पहले आप यही बता दो कि लड़का, आप लड़के हो या लड़की, क्योंकि इस सवाल के बिना लगता है कि किस, कोई अब आगे क्वेश्चन के आंसर नहीं दे पाएगा। जल्दी से बता दो, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्या आप लड़का है क्या आप लड़की हैं?
आंसर मत दो, यही पूछते रहो बस, नलायको, लड़का है या लड़की है। अगला क्वेश्चन देखो, Which among the following is the most common method of pollination of flower without the petals? बच्चा बिना पेटल्स के, बिना पंख डंडियों के कौन सा ऐसा तरीका है जिससे हम पॉलिनेशन करा सकते हैं? वह हवा है, मतलब वह विंड है, वह पानी है, वह आपके कीड़े हैं, या फिर वह आपके ऑल ऑफ द अबव। बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। कभी कभी मुझे लगता है कि हम कितने प्यार से बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन ये तो हमारी केयर ही नहीं कर दे, टाइम स्पेयर ही नहीं कर दे। राइट आंसर क्या जाएगा? हवा जाएगा। जैसे हर पीली चीज सोना नहीं होती, हर all of the above right answer नहीं होता। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। एडिबल पार्ट ऑफ जिंजर, बच्चा जिंजर यानी कि अदरक, अदरक का जो खाने वाला हिस्सा होता है उसे क्या कहते हैं? वह मॉडिफाइड रूट है, वह मॉडिफाइड स्टेम है, वह मॉडिफाइड लीव है, या नन ऑफ द अबव है। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा। विवेल, अमिता, प्रिंटी, विलन। विलन का, विलन का नाम सुन के मुझे वो मूवी याद आ रही है ना, लगता है दिल तेरी शामत आई है। हाँ, अभी 16 तारीख को, 16 अप्रैल को बच्चे यही कहेंगे, लगता है दिल तेरी शामत आई है, क्योंकि शामत आएगी एनडीए के एग्जाम में, जब क्वेश्चन नहीं आएंगे तो दिल की शामत नहीं, दिमाग की भी शामत आएगी। सी भी तो सही है बच्चा, मॉडिफाइड स्टेम जाएगा राइट आंसर। क्या जाएगा राइट आंसर? जाएगा मॉडिफाइड स्टेम। क्या जाएगा? मॉडिफाइड स्टेम जाएगा। Thank you Preeti ji, thank you Preeti pink, Pinky Pinky. चलो जी, और पिंकी प्रॉमिस कर दो, देखो पिंकी भी आ चुकी है, है ना, पिंकी प्रॉमिस कर दो कि परसों 5 से 7 दोबारा आओगे तुम पढ़ने के लिए। Which among the following plant is known as the Indian ginseng? Oh my god, Indian ginseng किसे कहते हैं? इंडियन जिनसेन किसे कहते हैं? मैडम इतना खतरनाक क्वेश्चन, कोई बात नहीं, बताओ जल्दी से इंडियन जिनसेन किसे कहते हैं? अश्वगंधा, अश्वगंधा, अश्वगंधा का साइंटिफिक नेम बताओ क्या है? अश्वगंधा का साइंटिफिक नेम बताओ क्या है? साइंटिफिक नेम्स आएंगे एग्जाम में, साइंटिफिक नेम्स एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। विथेनिया सोमनीफेरा, विथेनिया सोमनीफेरा बच्चों ने राइट आंसर दिया है। I really appreciate कि आप लोग फाइनली अब थोड़ा थोड़ा करके जुड़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं। From which part of plant, from which part of plant Glycyrrhiza glabra liquorice और मुलेठी इज ऑब्टेन्ड? हे भगवान, एग्जामिनर ने सिंपल मुलेठी बोल देता, मुलेठी का साइंटिफिक नेम पढ़वाने की जरूरत क्या थी? मुलेठी पौधे के कौन से भाग से मिलती है? लीफ से, रूट से, फ्रूट से या स्टेम से? बताइए बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा।
जान लेके मानेगा एग्जामिनर, है ना? बताओ जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा। मुलेठी जो है वह एक पाउडर फॉर्म में हम आयुर्वेद के अंदर यूज करते हैं। मुलेठी जो है इसका यूज हम लोग आयुर्वेदिक मेडिसिन में करते हैं, टूथपेस्ट में भी करते हैं। जी हाँ, टूथपेस्ट में, आयुर्वेदिक मेडिसिन में, आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी करते हैं। यह अपने पौधे के जड़ वाला हिस्सा होता है, यह अपने पौधे का जड़ वाला हिस्सा होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। <coughs> पहले तो ठीक है जाए। Which of the following is studied in the ethnobotany? Ethnobotany में हम क्या पढ़ते हैं? एथनोबोटनी में हम क्या पढ़ते हैं? स्थानीय संस्कृति और लोगों द्वारा पौधों का व्यवहारिक उपयोग, ठीक है, प्रैक्टिकल यूज ऑफ प्लांट्स पढ़ते हैं, ठीक है, relation between plants and people behaviour को हम पढ़ते हैं, कंपैरिजन बिटवीन डिफरेंट प्लांट्स या स्टडी ऑफ प्लांट। तो देखो बच्चा, सबसे पहली बात है बॉटनी हमेशा पौधों की स्टडी होती है, बॉटनी हमेशा पौधों की स्टडी, और जो एथनो है ये हम पौधे का स्टडी के बाद यूज कर रहे हैं। ये हम क्या कर रहे हैं, पौधे का स्टडी के बाद यूज कर रहे हैं। तो अगर हम पौधे का स्टडी में यूज करेंगे तो ये क्या जाएगा, practical use of plants by local culture and people. Plants का लोकल कल्चर के द्वारा जो इस्तेमाल किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, एथनोबोटनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे बच्चा, एथनोबोटनी बोलते हैं, ठीक है। All set. Next question, what is the term known as a giant growth of algae? शैवाल की विशाल वृद्धि के रूप में क्या जाना जाता है? पैना boom, algal boom, herbal boom या पटाकी बूम, पटकई बूम। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा। रैपिड इंक्रीज जो होता है एल्गे के अंदर, एल्गे के अंदर एकदम से जो वृद्धि होती है, जी हाँ, एल्गे यानी शैवाल की एकदम सर्वाधिक वृद्धि को हम क्या बोलते हैं? Panic boom, algal boom, herbal या पटकई बूम। तो मेरे बच्चा एल्गे की ग्रोथ को, एल्गे की विशाल ग्रोथ को एल्गल ब्लूम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एल्गल ब्लूम बोलते हैं। बहुत बच्चों का राइट आंसर आ गया है, बहुत बढ़िया Preeti Pink. Next question, which of following is a milk sugar? ओह, इनमें से मिल्क शुगर, ये तो आपकी फ्रूट शुगर है।
ग्लूकोज आपका कार्ब्स है। एग्जैक्टली ग्लूकोज आपका कौन सा कार्ब है जो आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है। माल्टोज ये कहाँ पाया जाता है? ये आपके स्प्राउटेड सीड के अंदर, स्प्राउटेड सीड के अंदर पाया जाएगा। तो राइट आंसर क्या जाएगा? मिल्क शुगर, लैक्टोज। जरा मुझे मिल्क प्रोटीन का नाम बताना, जरा मुझे मिल्क प्रोटीन का नाम तो बताओ, देखो किस किस को आता है। जरा मुझे मिल्क प्रोटीन का नाम तो बताओ, क्या क्या है, जल्दी जल्दी बताओ। बोलिए बोलिए जल्दी से। हाँ, केसीन पूछना ही बेकार है। बॉर्नविटा, हाँ, मिल्क डेंसिटी लैक्टोमीटर से चेक करते हैं, बिल्कुल जी। Which of following is a virus covered, इनमें से कोई एक आपका वायरस कवर्ड है, वो एडिनो है, हर्प्स है, पोलियो है या नन ऑफ दीज है। बताओ बच्चा, इनमें से कौन है जो वायरस से पूरा कवर्ड होता है? वायरस से जो कवर्ड होता है वह एग्जैक्टली क्या है, बताइए जल्दी से। बोलिए बोलिए बच्चा जल्दी से, क्या है? Which, which of following virus is covered? इनमें से कौन सा वायरस है जो आपका कवर्ड होता है? यह एक डीएनए वायरस है, पहली बात यह एक डीएनए वायरस है। यह वायरस है हर्प, ठीक है, और यह इंसानों के अंदर इन्फेक्शंस पैदा करता है। ये ह्यूमंस में क्या करता है? इन्फेक्शन कोज करता है। यह ह्यूमंस में इन्फेक्शन को कोज करता है। The cocci which form a bunch and irregular pattern are, जी बच्चा कोकी जो इरेगुलर पैटर्न बनाते हैं उसे हम एग्जैक्टली क्या कहते हैं, बताइए। कोकी जो इरेगुलर पैटर्न बनाते हैं इसको हम एग्जैक्टली क्या कहते हैं, बताइए जल्दी से।
बच्चा हंड्रेड क्वेश्चन पूरे होने वाले हैं, अब तो थोड़ा सा बना दो। यह आपका एक ग्राम पॉजिटिव पार्ट है, यह आपका एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। जी हाँ, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया वो थे जिन्होंने जो स्टेन टेस्ट में पॉजिटिव आए थे, जो नहीं आए थे वो हम ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में ले आए थे। ठीक है, तो बच्चा कोकी जो एक फॉर्म बनाता है बंच के और इरेगुलर पैटर्न की, वो एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है स्टेफाइलोकोकी। स्टेफाइलोकोकी इस क्वेश्चन का कोकल, स्टेफाइलोकोकल इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा। The patterns arrangement of of leaves on stem are called. बच्चा पत्तियों का अरेंजमेंट जो आपकी तने पे पाया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? Scale leaves, leaf root, phyllode या फाइलोटैक्सी। चलो जी बताओ क्या बोलते हैं इसको? लीव्स का अरेंजमेंट, जी हाँ लीव्स का अरेंजमेंट, जी हाँ लीव्स का अरेंजमेंट तने पे क्या कहलाया जाता है? सही था मेरा, बिल्कुल बच्चा फाइलोटैक्सी कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए फाइलोटैक्सी कहते हैं। Which of following is characteristics of kingdom plant है? इनमें से कोई एक प्लांट किंगडम की कैरेक्टरिस्टिक्स है, बताओ जी इनमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है प्लांट किंगडम की? देखती हो कौन देगा राइट आंसर, बताइए बच्चा। They contain photosynthetic pigment called chlorophyll, plastid present, they are autotrophic या they are non motile. अरे भाई चारों ही तो सही है, all of the above are right. Next question, the stalk becomes flattened, takes the shape of leaf and turn green in color. Which of following is called it? डंठल चपटे हो जाते हैं, पत्ती का आकार ले लेते हैं और हरे रंग का हो जाते हैं। इनमें से इसे क्या कहते हैं? Leaf spine, leaf flat hooks, leaf roots या फाइलोड। बहुत प्यारा क्वेश्चन था जो राइट आंसर क्या जाएगा? डंठल का चपटा होके हरे कलर में बदल जाना, क्या कहलाता है ये प्रोसेस? मैम पंजाब पुलिस की तैयारी कर रहे हैं पर मनी नहीं है, तो बच्चा पंजाब अड्डा का भी हमारा चैनल है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से आपको टीचर्स की टीम मिल जाएगी, वहाँ से भी आप वाईटी से अपने एग्जाम को कवर कर सकते हैं। बच्चा इसको हम फाइलोड बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Phyllode. The importance of day length in plant was first shown in.
पौधों में दिन में लंबाई होती है। यह सबसे पहली इंपॉर्टेंस हमने कौन से पौधे में देखी थी कि पौधे दिन में बढ़ते हैं, पौधे दिन में बढ़ते हैं, पौधों में दिन में विकास होता है। यह सबसे पहले हमने कौन से पौधे के अंदर देखा था? बार्ले, लेट्यूसी, टोबैको या टोमेटो? बताइए बच्चा। पौधे की जो ग्रोथ है वह दिन में ही होती है, यह हमने सबसे पहले कहाँ देखा था? बताओ जी, राइट आंसर क्या जाएगा? कुछ तो बोल दो, कोई तो एक पौधे का नाम ले दो। यह है आपका तंबाकू का, जिसके ऊपर सबसे पहले फर्स्ट प्लांट वायरस देखा गया था, जिसका नाम था, उस फर्स्ट वायरस का नाम क्या था? Tobacco mosaic virus. Next, which part of plant eventually grow to become the toughest part of the plant, the trunk? बच्चा पौधे का सबसे कठोर हिस्सा तना कौन बनता है? जड़ बनता है, स्टेम बनता है, फ्रूट्स बनता है या फिर लीव्स बनता है? बोलो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? पौधे का सबसे कठोर भाग क्या बनता है? पौधे का सबसे कठोर भाग क्या बनता है? क्या चीज एक तने में कन्वर्ट होती है? क्या चीज तने में कन्वर्ट होती है? तो तने में हमेशा स्टेम कन्वर्ट होएगा, तो राइट आंसर क्या जाएगा? स्टेम जाएगा। आगे, which of following is known as a blind worm? इनमें से किसको हम ब्लाइंड वॉर्म कहते हैं? क्योंकि इसकी जो स्किन हो, इसकी जो आंखें होती है वह स्किन और हड्डियों से ढकी होती है, because its eyes will covered with skin and bone, क्योंकि इसकी आंखें जो होती है वह उसकी स्किन और हड्डी से कवर्ड होती है, इसलिए इसको हम बोलते हैं ब्लाइंड वॉर्म। और ये है आपका एपोडा। क्या है? एपोडा। आओ जरा डायग्राम देखें एपोडे का, एपोडे का डायग्राम देख लेते हैं, फिर कहोगे कि मैम हमें तो देखा, हमें बताई नहीं एपोडा कैसा होता है। आओ जी देखते हैं एपोडा पिक्स। ठीक है भाई, सर्च करो।
शो नहीं हो पा रही है, शट, इमेज टाइप में ऑल इमेजेस, इसको बैक करना पड़ेगा तब हो पाएगा, नहीं हो पा रही है। चलो ठीक है, आगे देखते हैं। A sheep belongs to which of the following taxa. बच्चा जो शीप है वह कौन से टैक्स से संबंधित है? मैमेलिया से, मतलब बच्चा सीधी सी बात है, कौन से आपके टैक्सोनॉमी में पाई जाती है? मैमेलिया, कोडाटा, आर्ट्री, आर्ट्रिकोडेक्लेटा या ऑल ऑफ द अबव। बताओ जी। यह आपके फाइलम कोडाटा में पाई जाती है। पहली बात तो कोडाटा फाइलम का हिस्सा है, ठीक है, यह फाइलम कोडाटा का हिस्सा है, ठीक है। उसके बाद बच्चा यह कौन से क्लास में आती है? तो यह क्लास मेमिलिया में आती है और ऑर्डर इसका क्या है? आर्टिकोडेक्लेटा, ठीक है। तो यह इसका ऑर्डर है, तो ऑर्डर क्लास फाइलम हम लोगों ने पढ़ा था, राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला question, how many cranial nerves in a human body. हमारी बॉडी में क्रेनियल नर्व्स के कितने जोड़े होते हैं? जी हाँ, कपाट की जो नसें हैं वह कितनी होती है? बारह जोड़े, चौदह जोड़े, अठारह या बीस। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको प्रैक्टिस करा है, बताओ जी राइट आंसर क्या जाएगा। मैम पानी में रहता है क्या? अभी डायग्राम दिखा दूंगी बच्चा, लास्ट में मैं आपको डायग्राम दिखा दूंगी, टेंशन ना लो, ठीक है। बारह जोड़े। In which part of body digestion of protein begins. हमारे शरीर में प्रोटीन का पाचन कहाँ से चालू होता है? अग्नाशय से, पेट से, छोटी आंत से, लार्ज इंटेस्टाइन से। बताओ बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? पेट से होता है और पेप्सिन एंजाइम करती है। पेट से होता है, पेप्सिन एंजाइम करती है। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन हिस्से हैं। सबसे पहले हिस्से का नाम ड्यूडेनम, इसोफेगस, लैरिक्स या नन ऑफ दिस। ओहो हो, एग्जामिनर कितना स्मार्ट बन रहा है ना, आपके माइंड के साथ खेल रहा है। लेकिन मेरे बच्चों को पता है, मैंने थोड़ी देर पहले ही छोटी आंत के तीनों हिस्से बताए थे। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीनों पार्ट मैंने थोड़ी देर पहले ही बताए थे। क्या जाएगा? ड्यूडेनम जाएगा। इसोफेगस को क्या बोलते हैं? फूड पाइप बोलते हैं, फूड पाइप बोलते हैं। लैरिंग्स को क्या बोलते हैं? वॉइस बॉक्स बोलते हैं, जहां से आपकी मधुर मधुर आवाज निकलती है, बोलते हैं सारे गामा। आगे देखते हैं, what are the example of circadian rhythm in the human. जी हाँ, हमारे बॉडी में, हमारी बॉडी में साइकेडियन रिदम के एग्जाम्पल क्या है? स्लीप वेक साइकिल, नींद जागने का चक्र, बॉडी टेम्परेचर साइकिल, साइकिल जिसमें हार्मोन सीक्रेट होते हैं, या ऑल ऑफ द अबव। बताइए जी कौन से हैं हमारी बॉडी में साइकेडियन रिदम साइकिल्स? बोलिए बोलिए बच्चा, ये सारे जो हमें हमारे साइकेडियन रिदम साइकिल है, तो राइट आंसर जाएगा ऑल ऑफ द अबव। क्या जाएगा बच्चा? इनके बिना इंसान जिंदा नहीं रहेगा। ये आपके वाइटल यानी कि ये आपके नेसेसरी साइकिल है जिसको हम बोलते हैं साइकेडियन रिदम साइकिल। ठीक है, which of following is the smut of millet. इनमें से कौन सा बाजरे का स्मत है? Seed borne, soil borne, air borne या सीड सोइल बोर्न? बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा? यह एक बीमारी है, जी हाँ यह एक बीमारी है जो बाजरे के अंदर होती है। किससे होती है बच्चा यह बीमारी बाजरे में किससे होती है? जल्दी से बताइए, यह बीमारी बाजरे में किससे होती है? सीड से, सोइल से, हवा से या सीड और सोइल दोनों से? यह एक सोइल बोर्न डिजीज है, यह है एक सोइल बोर्न डिजीज है। अगला question, comb jelly, sea gooseberry, sea walnut किस किस के एग्जांपल? नाइडारिया के, एस्के हेलमिन्थिस के, पोरीफेरा के या सिनेट्रोफोर्स के, सॉरी टेनोफोर्स के। बोले बच्चा किसके एग्जांपल है? किसके एग्जांपल है? नाइडारिया, एस्के हेलमिन्थिस, पोरीफेरा या फिर आपके नेटोफोर्स के, सॉरी टेनोफोर्स के। ये आपके मेराइन इनवर्टिब्रेट्स हैं। क्या है? मेराइन इनवर्टिब्रेट्स। और मेराइन इनवर्टिब्रेट्स ये सारे के सारे कौन सी क्लास में पाए जाएंगे? टेनोफोर्स में पाए जाएंगे, टेनोफोरास में पाए जाएंगे। ठीक है, इन्हीं को बोलते हैं सीलेंट्रेटा। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? सीलेंट्रेटास। आगे, how many systematic arteries are in reptile. Reptile के अंदर सिस्टमेटिकली कितनी आर्टरीज पाई जाती हैं? बोलो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? रेप्टाइल्स के अंदर सिस्टमेटिक आर्टरीज कितनी होती है? एक, दो, तीन, चार। रेप्टाइल्स का थ्री, तीन चैम्बर दिल होता है। रेप्टाइल्स का तीन चैम्बर दिल होता है, इस तरीके से होता है। अगर ये दिल बना दिया जाए तो इनके पास जो, हाँ इनके पास जो वेंट्रिकल होता है वो एक होता है, वेंट्रिकल एक होता है, और ओरिकल कितने होते हैं इनके पास में? दो होते हैं। इनके पास दो सिस्टमेटिक आर्टरीज होती हैं। All member of order Carnivora, बच्चा कार्निवोरा गण जो है वो क्या करते हैं? मांस खाते हैं, लार्ज कैनाइंस होते हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, या फिर वह आपके बल्बर होते हैं। क्या होते हैं जल्दी से बताइए। कार्निवोर्स जो होते हैं वो क्या है? कार्निवोर्स की कोई एक पहचान बताओ। कार्निवोर्स की पहचान क्या होती है? कि इनके दांत नुकीले होते हैं। इनके दांत कैसे होते हैं? नुकीले नुकीले दांत होते हैं। ये इनके पास बहुत नुकीले और लंबे कैनाइंस होते हैं। To which one of following categories does adipose tissue belong? Adipose tissue क्या है? कनेक्टिव टिश्यू, एपिथेलियल, न्यूरल या फिर आपकी मस्कुलर है? बताइए बच्चा, एडिपोज टिश्यू क्या है? एडिपोज टिश्यू क्या है जल्दी से बताइए। भाई एडिपोज टिश्यू को हम बोलते हैं फैटी टिश्यू। ये इसमें फैट स्टोर होता है और यह एक कनेक्टिव टिश्यू है। जी हाँ, it is a connective tissue. आगे, how is the image formed on retina of human eye? हमारी आंख में जो इमेज बनती है वो कैसी बनती है? Virtual and inverted, real and inverted, real and erect, virtual and erect. दो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? मैम दिल ऐसा नहीं होता। सुभाष जी मैंने तो आपका डायग्राम वाला दिल बनाया था, ठीक है, रियल वाला दिल तो मैंने बनाया ही नहीं है मेरे बच्चा। रियल एंड इन्वर्टेड, सीधी मतलब सॉरी वास्तविक लेकिन उल्टी होती है, वास्तविक लेकिन उल्टी होती है। आगे, which of the following are characteristics of cardiac muscles? इनमें से कौन है जो कार्डिक मसल्स की कैरेक्टरिस्टिक्स है? वह इनवॉलेंट्री होती है, इंस्ट्रिंसिक होती है, सिंगल न्यूक्लिएटेड होती है या फिर ऑल ऑफ द अबव। जी हाँ, इनवॉलेंट्री मसल्स की आपको क्या बतानी है? कैरेक्टरिस्टिक्स। इनवॉलेंट्री बच्चा कार्डिक मसल जो होती है ये हमारे कंट्रोल में नहीं होती, ये अपना काम खुद करती है, तो ये इनवॉलेंट्री होती है, ठीक है। ये आपका अंदर ही अंदर कंट्रोल होती है, हम कंट्रोल नहीं कर सकते। सिंगल न्यूक्लिएटेड होती है, तो राइट आंसर जाएगा all of the above. Right answer क्या जाएगा? ऑल ऑफ द अबव जाएगा। Which of following are not included in the male reproductive system? भाई पुरुष प्रजनन तंत्र में क्या नहीं पाया जाएगा? वेस्ट डेफरेंस, स्क्रोटम, ओविडक्ट या टेस्टिकल। मतलब मुझे लगता नहीं कि मुझे आगे बोलना पड़ेगा, देखते ही राइट आंसर खुद ही बता सकते हो। जी हाँ, देखते ही राइट आंसर खुद ही बता सकते हो। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा?
बोले बोले जल्दी से। ओविडक्ट जो है मेरे बच्चा, यह महिलाओं के अंदर पाया जाएगा ना, राइट आंसर हो जाएगा ओविडक्ट। अगला क्वेश्चन क्या है? Which of the female organ serve as the birth canal to allow delivery of foetus during labour. एक महिला के अंदर से जो बच्चा बाहर आता है वो कौन से अंग से आता है? ओवरीज से, यूट्रस से, फेलोपियन ट्यूब से, वेजाइना से। फेलोपियन ट्यूब में फर्टिलाइजेशन होता है, फेलोपियन ट्यूब में क्या होता है? फर्टिलाइजेशन होता है। यूट्रस में बच्चे का विकास होता है यानी कि ग्रोथ होती है, ठीक है। ओवरीज के अंदर ओवा पाया जाएगा और वेजाइना से बच्चा बाहर आता है, तो ऑप्शन नंबर डी जाएगा। फिर गलत कर गए। अगला question, who is father of medicine? Father of medicine Aristotle को क्या बोलते हैं? Father of science. Father of science है आपके एरिस्टोटल। जी हाँ, फादर ऑफ साइंस है एरिस्टोटल। फादर ऑफ मेडिसिन बताओ, एंटोनी लेवियोजर नहीं, एंटोनी ल्यूवेनहॉक। एंटोनी ल्यूवेनहॉक ने क्या करा था? आरबीसी की खोज करी थी। एंटोनी ल्यूवेनहॉक ने आरबीसी की और बैक्टीरिया की खोज करी थी, ठीक है। आप बताओ बाकी दो ऑप्शन में से। हिप्पोक्रेट्स। फादर ऑफ मेडिसिन को हम क्या बोलते हैं? हिप्पोक्रेट्स बोलते हैं, ठीक है। तो बच्चा ये जो ये थे हमारे पूरे हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज, ठीक है। ये थी हमारी पूरी हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज जो मैंने आपको बहुत ही अच्छे से कवर कराई है, है ना। अब बताओ आज के सौ क्वेश्चन में से किस बच्चे के कितने क्वेश्चंस गए, पहले तो मुझे यही बताओ, आज के सौ क्वेश्चन में से किस बच्चे ने कितने क्वेश्चन सही करे, पहले तो मुझे यही बताओ जल्दी से। आज के सौ क्वेश्चन में से किस बच्चे के कितने क्वेश्चन सही गए, पहले तो यही बताओ। आज के सौ क्वेश्चन में से किसके सही गए। और बच्चा अगर आप एनडीए की तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप एनडीए की तैयारी करना चाहते हैं तो एनडीए की तैयारी के लिए हम आपके लिए क्या लेके आ चुके हैं, मॉक टेस्ट लेके आ चुके हैं आपके मैथ्स का और आपके जीएटी का, यानी कि जनरल एबिलिटी का। ये होगा तेरह चौदह अप्रैल को सुबह ग्यारह बजे ऐप में होगा। <coughs> सॉरी, ये जो है ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। <coughs> सॉरी, ठीक है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा ये आपका। <coughs> अब तो बहुत ज़्यादा छींक आ रही है। ये आपका ऐप में होगा, ठीक है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप में होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, you have to download Adda 24/7 की ऐप। जी हाँ, अड्डा की जो हमारी ऐप है इसको आपको डाउनलोड करना है। ये जो आपका एनडीए का मॉक टेस्ट है यह है आपका थर्टीन एंड फोर्टीन अप्रैल को।
और इसकी टाइमिंग है सुबह ग्यारह बजे की, तो आप इसको भी ज्वाइन कर लो और हमसे भी पढ़ो। इस बार तो एनडीए क्लियर कर ही लेंगे, है ना। चलिए बच्चा लोग, तो अभी के लिए चलते हैं, मुलाकात करेंगे आप लोगों से परसों। और अब है आपकी मैथ्स की क्लास जो नीलेश सर लेने वाले हैं, दो घंटे का मैराथन सेशन एनडीए के मैथ्स के लिए। कल मुलाकात होगी आप लोगों की पाँच से सात प्रिंस सर के साथ, और रात में रहेगी इंग्लिश की क्लास। तो पूरी टीम जुड़ी हुई है आप लोगों के साथ एनडीए की तैयारी करने के लिए, ठीक है। आप रोज आते हो? यस मेरे बच्चा, मैं रोज आती हूँ। फिर मुलाकात होगी फाइव पी एम पे और हंड्रेड क्वेश्चंस की सीरीज के साथ। अभी के लिए चलते हैं और आप लोग जल्दी से मॉक टेस्ट के लिए ऐप को डाउनलोड करो, फटाफट से मॉक टेस्ट में ज्वाइन कर लेना थर्टीन एंड फोर्टीन अप्रैल को, ठीक है। अभी के लिए जय हिंद guys, love you to all. Session को लाइक एंड शेयर कर लो और ऐप को डाउनलोड करना मत भूलिएगा। गुड बाय बच्चा।